Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi Creations. आज के वीडियो में मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि आप अहोई अष्टमी पर तारों को अर्घ कैसे दें, तारों का पूजन कैसे करें। तो तारों का पूजन करते वक्त सबसे पहले आपको जो आपकी स्याऊ माता की माला है वो अपने गले में ज़रूर पहनी हुई आपने होनी चाहिए। उसके बाद आपके जो आखे के दाने होंगे वो आपको अपने लोटे में डालने हैं, यानी जिन दानों के साथ, दुर्वा के साथ आपने कहानी सुनी होगी वो थोड़ा सा आपने जो भी प्रसाद लिया है होई की पूजा के लिए वो आपको डालना है। कुछ फूल के पत्ते आप डाल सकते हैं। और अब इस लोटे के जल से आपको तारों को जल देना है। तो जो हमारी होई पूजा होती है उसमें तारों को अर्घ दिया जाता है। अगर आपके यहाँ चांद को दिया जाता हो तो आपको चांद को अर्घ देना है। तो जब आसमान में तारे निकल आएंगे तो इस प्रकार से आपको जल देना है। इस तरीके से जल अर्पित करने के बाद अपने घर के लिए प्रार्थना करें, अपने घर के शुभ के लिए, अपने बच्चों के शुभ के लिए प्रार्थना करें और सारा जल आपको वहीं पर अर्पित कर देना है। आप तीन बार परिक्रमा भी कर सकते हैं जल अर्पित करते वक्त। वैसे हमारे यहाँ पर आज की पूजा में जल अर्पित करने के बाद तीन परिक्रमा करी जाती है। इसके बाद आपको दूर से ही रोली, चावल, चंदन सब कुछ अर्पित कर देना है। उसके बाद आपको आरती करनी है, तो आरती करें भगवान की। आरती करने के बाद आप तारों को कुछ फूल अर्पित कर सकते हैं और कुछ फूल आपको जो भी फूल आपके पास हो वो आपको अर्पित कर देने हैं। फिर जो दिया आप चास कर ऊपर लेकर गए हैं वो दिया आपको वहीं पर रख देना है और कुछ प्रसाद जैसे कोई पूड़ा, कुछ भी आप जो भी प्रसाद आपने लिया हो वो भी आपको वहीं रख देना है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल Sai Khushi Creations को ऐसे और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें। Thank you.